Assalamu alaikum student of class 4 I hope you have done your first chapter in your copies Now I am starting over second chapter that is teeth What is teeth? Teeth क्या होते हैं? Teeth हमारे दात होते हैं सही है? दो तना के दात होते हैं जब हम छोटे होते हैं तो हमारे पहले मिल्स तीथ जो हैं वो ग्रो करते हैं जिसे हम दूत के दात भी कहते हैं और ये कित्ते होते हैं? ये 20 इन नमबर्स होते हैं उसके बाद आइस्ता आइस्ता जब हम ग्रो अप होते हैं तो हमारे मिल्स तीथ जो हैं वो फॉल आउट होना शुरू होते हैं तूटना शुरू होते हैं और उसकी जगा पर्मिनेंट तीथ जो हैं यो आपने मुू को खोलकेए तो आपको और प्रन के हमारे डिफ्रेंट अलग-अलग के दाथ हैं। तूद किसे कहते हैं एक दाथ को तूद कहते हैं और यह प्लूरल होता है उसे टीथ कहा जाता है। तूद टाइप कौन कौन से हैं इंसाइजर, कैनाइन, प्रीमोलर और मोलर. look at in this picture incisor teeth कौन से होते हैं ये front के हमारे जो 4 teeth होते हैं ये मैंने half बनाया है half उपार होते हैं half नीचे होते हैं तो नीचे वाला मैंने jaw बनाया हुआ है तो front के जो 4 teeth होते हैं flat होते हैं इन्हें incisor कहा जाता है और इनका काम क्या होते हैं cutting और biting के लिए for example मैंने आपको apple दिया खाने के लिए तो आप कैसा उसको cut करोगे front के तीज से side से तो नहीं करते हैं तो यह हमारा यह हम roll खाते हैं तो वो भी हम आगे के तीज से ही cut करते हैं तो यह incisor तीज जो है वो cutting और biting का काम करते हैं second teeth आते हैं हमारे canine canine four teeth के बाद आप देखेंगे तो आपके हलका ता sharp teeth जो है वो नजर आएगा है इन्हें canine कहा जाता है canine teeth का क्या function होता है यह food को tear करने का अब आपके पास एक leg piece है तो आप उसको किसना ना खाओगे हरका साइड से जब आप खेचोगे तो वो canine teeth से ही cut होगा यह tearing का का काम करते हैं उसके बाद आते हैं हमारे पास pre molar pre molar canine के बिल्कुल बराबर में होते हैं यह रही प्लूमोलर यह थोड़े साइज के होते हैं और यह chewing का का काम करते हैं जब हम bubbles बगरार मुँ में चबाते हैं तो यह हमारे three molars जो हैं वो work कर रहे होते हैं then उसके पास आते हैं हमारे molar teeth molar teeth जो हैं यह बहुत strong और बड़े size के होते हैं और यह खाना जब हम कोई भी निवाला खाते हैं तो वो उसको बिल्कुल grind कर देते हैं जैसे अगर हम कोई चीज grinder में डाल के piece थे हैं बिल्कुल तो इस तना से बिल्कुल grind करने काम कौन करता है molar teeth करते हैं साहिए कौन-कौन से teeth हैं हमारे पात incisor canine premolar और molar तो यह हमारे teeth यहां पे यह two types का topic खताम हुआ आगे जो है मैं आपको बताऊंगे हम अपने दादों की हिफाज़त किस तना कर सकते हैं कौन